तो आज मैं आपको बताऊंगी कि पीजा का बेस आपको घर पे कैसे बनाना है इसमें मैं ना ही इस्ट का यूज करूंगी ना ही लैमन जूस का यूज करूंगी और ना ही इसमें कर्ड का यूज करूंगी तो इन सब चीजों के अलावा बहुत असानी से आप घर पे पीजा ब आधा चम्मच बेकिंग सोडा यह जो मैंने आठा लिया है यह तीन सो ग्राम के आसपास है और एक चम्मच बेकिंग पाउडर दो चम्मच डालूँगी मैं कुकिंग ओयल कोई भी ऑलिव ओयल या फिरिफाइन डॉल आप ले सकते हैं अब इन सबको अपने हातों से मिक्स कर लेना है हमने ओयल डाला है तो इसलिए थोड़ा हातों से अच्छे से मिक्स कर लेना है जिससे की इसमें बिल्कुल भी गाठे ना बने अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसे गुथ लेंगे एकी बार में बहुत ज्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि हमें जो बैटर बनाना है वो बहुत ज्यादा श्टीकी बनाना है तो हमें इसके लिए धीरे धीरे पानी डालते हुए इसे गूतते रहेंगे यह देखिए मैं आटा गूथ रही हूं वहां भी थोड़ा साल लत रहा है मैं दो को आप आठेक के से देखिए सत्यकी आठा मैंने कंच और भी लेंगे कि आठे गूत आठा है प्रशायकी , हातों में कितना लगा यह अइक आप चाहें तो इसी मैथट से मैदे का भी बेस बना सकते हैं मैं आठे का यूज़ कर रही हूँ अब थोड़ा सा तेल लेंगे और तेल उपर उपर लगा के इसको चारो तरफ से हम कवर करेंगे आठे को मैंने पूरे नीचे के बोल में बेस में अच्छे से फैला दिया है उपर से तेल लगा दिया है तो यहाँ देखिए आठा मैंने गूत लिया है अब मैं इसे ढख दूंगी फॉल पिपर से आप चाहते हैं किसी प्लास्टिक से भी ढख सकते हैं बस हमें इसे बिल्कुल भी हवा नहीं लगने देना है अब यहाँ पर ढखके इसे दो से तीन घंटे के लिए हमें इसे रखना है जिससे की आठा अच्छे से फोल जाए और भी ज्यादा स्मूथ एंड श्टिकी बन जाए तो दो से तीन घंटे मैंने रखे थे तीन घंटे कंप्लीट हो गया है चलिए ओपिन गर के आपको मैं दिखाती हूँ यहां देख सकते हैं आठे का जो फॉर्म है वो कितना अलग हो गया है हमने कितना स्टिकी आठा गूत के रखा था यहां देखिए कितना सॉफ्ट बन गया है मैं हलका से प्रेस कर रही हूँ तो आठा अपने आप उपर आ जा रहा है इसका मतलब कि आठा अच्छे से फुल अगर आपकी तीन घंटे में भी नहीं आठा फुल रहा है तो आप एक घंटी लिए और रख सकते हैं अक्सर ठंडी के दिनों में ही दिक्कत आती है तो ठंडी के दिन में चार से पांच घंटे भी लग सकते हैं इसको फुलने के लिए अब मैं नीचे स्लैप पे ही थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल करूँगी और जितना आटा था सारा का सारा अब मैं स्लैप पे रख लूँगी आटा बहुत ज़्यादा चिपचिपा है इसलिए मैं यहाँ पे आटा थोड़ा से एक्स्ट्रा यूज़ कर रही हूँ देखिए हातों में कितना चिपक रहा है अब हम इसे हातों में थोड़ा सा तिल लगा लेंगे जिससे की आटा हमारे हातों में ना चिपके और इसे हम फैलाते हुए फोल्ड करते रहेंगे एक बर फोल्ड करना है फिर फैलाना है फिर फोल्ड करना है फिर फैलाना है आप चाहें तो ये प्रोसेश दो से तीन बार भी कर सकते हैं देखिए मैंने बड़ा सा फिर से फैल आ लिया है और मैं इसे एक पर और फोल्ड करूंगी फोल्ड करते हुए हमें इसे प्रेस करते रहना है यह देखिए लेयर फॉर्म बनना जरूरी है तभी बेस अच्छा बनता है अब इसे हाथों में लेके लोई बनाएंगे तो आप उल्टे साइथ से इसकी कटोरी का फॉर्म देते हुए स्मूथ लोई इसको रेडी कर लेंगे यहां देखिए पिज़ा बेस की लोई यहां पर बनके रेडी है अब चाहें तो इसे आप फ्रीज में भी एक घंटे के लिए रख के बाद में भी बना सकते हैं नहीं तो आप चाहें तो इंस्टेंट भी इसका यूज़ कर सकते हैं और अगर आपको आटा बहुत जादा लग रहा है तो आप इसको दो पाटों में कट करके भी रख सकते हैं दो पीजा बेस के लिए तो यहां भी मैं पूरा का पूरा जितना आटा था सब का पूरा एक बड़ा बेस बनाऊंगी इसके लिए देखी मैं इसी को फैला रही हूं हातों से आप जितना फैला सकते उतना फैला ले पीज़ा का बेस बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए तो मेडियम में बेस बनाते हुए मैं इसे फैला ले रही हूँ क्योंकि इस्टीकी होने कारण जल्दी अच्छे से फ्यालता नहीं है तो आप चाहे तो इसका बेलनका भी यूज कर सकते हैं अब आपको साइज रखना क्या है तो यह आपको सबसे ज्यादा देना है तो आपको जिस भी चीज पर बेक करना जैसे मैंने यहां पर माइक्रोवेव ट्रे में बेक करूंगी तो उसका साइज देखो मैं उन्टा करके चेक कर ले रही हूं कि उससे बड़ा तो नहीं है तो उ एक्स्ट्र आटा है वह भी निकाल देना है नहीं तो बहुत ज़दा आटा नीचे लगा रहता है तो जो मुह में वह आटा आता है तो एक्स्ट्र आटा जो था वह मैंने हटा दिया है अब मैं इस बेस को उठा के उसी ट्रे पर रख दूंगी अ दियान से उठाना है आप इसका मोटापन देख सकते हैं मैंने बेस का कितना है यह देखिए अभी छोटा ही है तो आप चाहें तो इसके उपर भी थोड़ा-थोड़ा फैला के और बड़ा कर सकते हैं उठाने में भी क्या होता है कि बेस थोड़ा छोटा हो जाता है तो देखि है कि जब हम चीज जाले ऑं डेलोप है क्वाइब की चीज डाले और वह ही नाय रहो हो तो ईसके लिये आप Пाहतीन थोड़े सकते हैं साइद सइड थोडह साम मोटा सा तो देखे मैं आपको बना में सब्ल watching हो लिए जूज देखिए सब्सक्रार बिंगत samh History ऑ gone यहां पर श्प्रिंकल करने है च्छेद करने है तो देखिए मैं कर दे रही हूं आप चाहे तो चाकू का भी यूज करके च्छेद कर सकते हैं जिससे कि जब हम बेस को हम कुक करें तो वह अंदर तक हीट जाए और जो पेस है वह अच्छे से कुक हो सके तो यहां पर मैंने पूरा श्प्रिंकल जहां-जहां मुझे लग रहा था वहां मैंने कर दिया है बहुत ज्यादा भी नहीं करना है नि तो बेस फट सकता है तो लीजे फ्रेंड्स यहां पर पीजा बेस बनके रेडी है इसी तरीके से आप भी बनाईए बहुत टेस्टी बनत है तो मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए टेक क्यार एंड्ड बाई